के साथ भी स्कैम हुआ है? नहीं हुआ तो हो जाएगा, क्योंकि अगर आप जॉब के रिलेटेड वीडियो देख रहे हो या जॉब के रिलेटेड नोएडा, गुड़गांव, गाज़ियाबाद में आ रहे हो और अगर किसी आप यूट्यूबर की वीडियो देख के आते हो तो आपके साथ भी स्कैम हो जाएगा। कैसे नहीं पता है, अभी बताता हूँ। तो सबसे पहले जब एक बंदा टेंथ, ट्वेल्थ या अपने ग्रेजुएशन को जब पास करता है और मिडिल क्लास फैमिली होने की वजह से उसके घर के हालात ठीक नहीं होते, तो वो सोचता है कि चलो मैं कोई जॉब कर लेता हूँ। और जब वो अपने एरिया में जॉब ढूंढता है तो गांव जैसे इलाकों में ज़्यादातर जॉब अच्छी मिलती नहीं है, तो इस वजह से वो सोचता है कि मैं बाहर जैसे दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, गाज़ियाबाद इन सब जगहों पर जाके अच्छी खासी जॉब करूँगा। उसके लिए उसको यहाँ के एरिया के बारे में पता नहीं होता, तो वो क्या करता है, वो पहले यूट्यूब पर सर्च करता है कि उसको नोएडा में या गुड़गांव में, गाज़ियाबाद में ट्वेल्थ पास, टेंथ पास या ग्रेजुएशन के बाद में कहाँ जॉब मिलेगी। और फिर उसको मिलती है बहुत सारे यूट्यूबरों की वीडियो जो डेली में कंटेंट अपलोड करते हैं जॉब के रिगार्डिंग, और वहीं उसके साथ वो स्कैम शुरू हो जाता है। होता क्या है कि जब भी आप कभी यूट्यूब पे वैकेंसी वाली वीडियोस देखते हो और वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि हाँ मुझे जॉब मिल जाएगी और जॉब करने के लिए आप नोएडा, दिल्ली, गाज़ियाबाद में आ जाते हो, वहीं पे आपके साथ स्कैम शुरू हो जाता है। क्योंकि आपको यहाँ के लोकेशन के बारे में, वर्क कल्चर के बारे में, यहाँ के एनवायरनमेंट के बारे में, लोकेशन के बारे में, बहुत सारी चीज़ों के बारे में नहीं पता होती है। आप एक वीडियो पे भरोसा करके यहाँ पे जब चले आते हो, देखो इसमें आपकी गलती नहीं है, गलती उसकी है जो वो वीडियो बना रहा है। उसने पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं बताई, बहुत सारी चीज़ें आपसे छुपाई उसको, क्योंकि वीडियो डेली अपलोड करना है तो वो वीडियो कहाँ से आ रही है, नहीं आ रही, वो सारी चीज़ें आपको नहीं मालूम है, इसलिए आपकी इसमें गलती नहीं है। गलती जो है उस यूट्यूबर की जो उस वीडियो को बना रहा है। क्योंकि बनाने से पहले देखो, आप इस तरीके से नहीं समझोगे, मैं प्रॉपर आपको ब्रीफ में समझाता हूँ। देखो प्रॉब्लम होती कहाँ पे है, किस तरीके से आपके साथ स्कैम होता है। सबसे पहले प्रॉब्लम वहाँ आती है कि जब आप किसी डेली यूट्यूबर की वीडियो देखते हो, जब वो डेली कंटेंट पोस्ट कर रहा है। आपने बहुत सारे यूट्यूबर मैंने देखे हैं जो नोएडा, गाजियाबाद, गुड़गांव की डेली वीडियोज़ अपलोड करते हैं कि डेली इस कंपनी में हायरिंग है। प्रॉब्लम वहीं पर हो जाती है कि जब उस यूट्यूबर की आप वीडियो देखते हो और वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि हाँ जी नोएडा में, गाज़ियाबाद में जॉब करना बहुत ज़्यादा ईजी है और जॉब भी आसानी से मिल जा रही है, मैं जॉब करने के लिए आ रहा हूँ। और आप अपनी स्टडी तो कंप्लीट कर लेते हो, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन या पूरी आगे स्टडी कंप्लीट ना करने के बजाय आप यहाँ पे आ जाते हो। और जब यहाँ पे आप आ जाते हो, रूम वगैरह ले लेते हो, क्योंकि आपका कोई गॉड फादर है नहीं, या आप किसी अगर किराएदार या अपने किसी रिलेटिव के घर रुकते हो तो दो चार या एक हफ्ते तक, दस दिन तक रुक सकते हो। उसके बाद जब जाते हो आप पता करने कि हाँ वहाँ पे हायरिंग है कि नहीं है, तो पता चलता है कि वहाँ पे वो कंपनी ही नहीं है। दूसरी बात, वहाँ पता चलता है कि वहाँ पे हायरिंग बंद हो चुकी है, बहुत पहले की जॉब थी। तीसरी, आपको ऐसे पता चलता है कि वहाँ पे कभी भी हायरिंग थी नहीं, या वहाँ पे उस लोकेशन पे उस कंपनी वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर जो डेली वीडियो पोस्ट करते हैं, वो ज़्यादातर जो पोस्ट करते हैं वो अपना जॉब, जो कि वेबसाइट होती है, एक एप्लीकेशन है, आपने देखा होगा नौकरी डॉट कॉम या फेसबुक वगैरह या यूट्यूब पे कहीं पे अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ उनको जॉब वहाँ पे कंपनी दे रही है, तो वहाँ पे तुरंत वो वीडियो बना देते हैं। उस वीडियो बनाने के चक्कर में क्या होता है कि अपना जॉब में, मतलब मैंने बोला कि हर बार फ्रॉड होता है। अपना जॉब जो जॉब देते हैं हर बार फ्रॉड करते हैं। और नौकरी डॉट कॉम पे भी कभी कभी जो जॉब पोस्टिंग हो जाती है वो कोई भी कर सकता है, वहाँ पे क्रिएट भी कर सकते हो आप, अपनी भी जॉब क्रिएट कर सकते हो या कंपनी भी। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वहाँ पे जेन्युइन नहीं है, लेकिन जो यूट्यूबर वीडियोस बनाते हैं वो उसकी पूरी रिसर्च नहीं करते हैं, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर में मेरे को लगता है कि पंद्रह से बीस लोगों के साथ ऐसा फ्रॉड हुआ था कि जब वहाँ पे जब आए थे जॉब करने के लिए और जब उस नंबर पे उन्होंने कॉल किया या जब कंपनी में इंटरव्यू देने के लिए गए तो कंपनी ने बोला कि ये इंटरव्यू कब का बंद हो चुका है, जब इंटरव्यू होगा तो आपको फिर से बुलाएंगे। और एक हफ्ते दस दिन तक उन्होंने कोई कॉल या कोई मैसेज नहीं आता है, जिसकी वजह से जब यहाँ पे वो आते हैं तो उनको पता चलता है कि उनके साथ तो स्कैम हो गया, उनके साथ फ्रॉड हो गया। तो ये चीज़ आपको नहीं करना है, किसी पर भी विश्वास नहीं करना है कि हाँ ये जो कंपनी बता रहे जेन्युइन है, क्योंकि उस कंपनी के बारे में रिसर्च आपको अपने से करनी है, खुद से करनी है। जो यूट्यूबर, क्योंकि देखो उसको डेली कंटेंट, अगर मुझे मान लो डेली कंटेंट अपलोड करना है जॉब के रिगार्डिंग, मैं क्यों नहीं करता हूँ? आप लोग खुद सोचते हैं, मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं भैया मुझे ये जॉब बताओ वो जॉब बताओ। मेरे चैनल पर आप डेली जॉब की वीडियो नहीं देखते हो अपडेट के बारे में कि ये यहाँ वैकेंसी यहाँ वैकेंसी, क्योंकि मैं वैकेंसी तभी अपलोड करता हूँ जब मुझे कंपनी पता चलती है कि हाँ ये कंपनी जेन्युइन है, ये कंपनी रियल है, ये कंपनी एग्जिस्ट करती है, इस कंपनी में मेरे दोस्तों ने काम किया है, उनको सैलरी अच्छी खासी मिलती है, टाइम टू टाइम मिल जाती है, वर्कलोड ज़्यादा नहीं है। इस तरीके की चीज़ें जब मुझे पता होती है तो मैं उस कंपनी के बारे में आपको डिटेल बताता हूँ। तो इसलिए ये पहला स्कैम होता है कि जब भी आप किसी यूट्यूबर की वीडियो देखते हो तो सबसे पहले आप नोटिस किया करो कि वो देखो नौकरी डॉट कॉम या अपना जॉब से उठा के ही आपको जॉब बता देता है डेली के डेली वीडियो अपलोड करने के लिए, क्योंकि देखो डेली वैकेंसीज कहीं भी नहीं निकलती है। कंपनियां यहाँ बहुत है लेकिन डेली वैकेंसी पता करना, अगर मैं खुद जॉब कर रहा हूँ तो मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाती है, मैं डेली वैकेंसी जाकर नोएडा में पता करूँ और उतने मेरे कॉन्टैक्ट्स भी नहीं है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, नौकरी डॉट कॉम से उठाऊंगा और उठा के आपको सीधा पोस्ट कर दूंगा कि हाँ जी मेरा कंटेंट तो ये है, नौकरी यहाँ यहाँ है, आप जाके पता कर लो, यहाँ पे आ जाओ और फंस जाओ। तो वैसे काम नहीं है। तो ये पहला स्कैम होता है। दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है कि जो यूट्यूबर होता है वो कंपनी के बारे में रिसर्च नहीं करते हैं कभी। देखो जब मुझे मान लो टेक महिंद्रा के बारे में मालूम चला कि टेक महिंद्रा में वैकेंसी है, तो मैं एक बार रिसर्च करूंगा। उसमें कभी कभी एच आर के नंबर होते हैं तो मैं कभी कभी उनके पास कॉल या मैसेज करता हूं कि अभी वैकेंसी चल रही है या बंद हो गई है, तो वो मुझे बताते हैं कि हाँ इतने से इतने दिन तक अभी वैकेंसी है या हमेशा वैकेंसी रहेगी। तब मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि हाँ जी आप टेक महिंद्रा में जाओ, आईनाइजर में जाओ, कोजेंट में जाओ, यहाँ पर अभी हायरिंग चल रही है। उसके बाद जब वहाँ पर जाते हो तो आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी होती कि भैया आपने बताया और वहाँ पर कंपनी में जॉब जो है मुझे नहीं मिला। तो ये दूसरी प्रॉब्लम थी। तो ये दूसरी प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों के साथ फेस करनी पड़ती है कि यूट्यूबर बिना रिसर्च किए कंपनी के बारे में बता देते हैं, कंपनी में क्या प्रॉब्लम चल रही है, कंपनी में कोई टारगेट्स बेस्ड काम होता है नहीं होता है, सैलरी का टाइम पर मिलती है नहीं मिलती है, सारी चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा। वो बस अपनी इंक्वायरी के लिए, एक वीडियो बनाने के लिए वो वीडियो बना देते हैं क्योंकि उनको डेली वीडियो पोस्ट करने हैं। तीसरा और चौथा पॉइंट भी देखो मेरा सिमिलर है। तीसरा जो मेरा पॉइंट होता है ये होता है कि सैलरी not confirm. जब भी यूट्यूबर कोई आपकी वीडियो आप बनाता है या आप वीडियो यूट्यूबर की वीडियोस देखते हो तो देखो उसमें सैलरी बढ़ा चढ़ा के बताई जाती है। कभी भी आप सैलरी पर विश्वास मत करना, क्योंकि मैंने कम से कम मेरे को लगता है दस से बीस वीडियोस ऐसे देखे होंगे जो यूट्यूबर डेली वीडियो पोस्ट करते हैं, सैलरी बीस हज़ार per month, twelfth pass salary बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार। मुझे ये बताओ कि ट्वेल्थ पास बीस पच्चीस हज़ार सैलरी कैसे मिल सकती है उन्हें?
नहीं मिलेगी कभी भी। तो वो फ्रॉड कर देते हैं। और लोगों को क्या लगता है, जैसे कल ही एक आ, मेरे फ्रेंड ने बात किया, सब्सक्राइबर ने बात किया कि भैया मैंने दस हज़ार की जॉब करता हूँ यहाँ पे अपने घर के पास में, लेकिन मैंने वीडियो देखी ट्वेंटी के का ट्वेल्थ पास में सैलरी मिल रही थी नोएडा में, मैं भैया वहीं जॉब करना चाहता हूँ, प्लीज़ आप मेरे को डिटेल बताओ। मैंने बोला ब्रो मेरे को तो उसके बारे में पता नहीं है कि आपको twelfth pass twenty thousand salary दे कौन रहा है। उसने बोला ऐसा ऐसा है, मैंने इनकी इनकी वीडियो देखी, मैंने वीडियो देखी, सही में उसमें बताया गया था कि ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ की सैलरी रहेगी ट्वेल्थ पास बी पी ओ में नोएडा में। ये बिल्कुल गलत है। ट्वेल्थ पास में ज़्यादातर दस, बारह, तेरह, पंद्रह के आसपास की सैलरी ही मिलती है, ट्वेंटी के तक सैलरी नहीं मिलेगी। मिल भी सकेगी तो आपको कम से कम दस से पंद्रह साल या उसके ऊपर का एक्सपीरियंस चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही अच्छा चाहिए, बहुत सारी क्राइटेरिया में आप फिट बैठोगे तब जाके वो मिलेगी। उसकी भी गारंटी टेन परसेंट या पाँच परसेंट है कि वो जॉब मिलेगी आपको और ट्वेंटी के सैलरी मिलेगी। तो जितनी भी आप सैलरी के बारे में वीडियोस देखते हो कि सैलरी इतनी है उतनी है, वो बस एक हाइप क्रिएट किया जाता है, वहाँ थंबनेल में लिखने के लिए क्रिएट किया जाता है ताकि आप वीडियोस को पूरा देखो, जिससे कि उनकी इनकम जनरेट हो और आपके साथ स्कैम हो। चौथा चीज़ देखो वो होता है कि टारगेट। बहुत सारी कंपनियां बीपीओज में क्या होता है, ज़्यादातर जो है इंश्योरेंस वाली कंपनियां होती हैं या बैंकिंग वाली कंपनियां होती हैं, उसमें टारगेट हिट करना होता है। एक टारगेट दे दिया जाता है कि पर मंथ आपको इतने सेल, मान लो हंड्रेड सेल करनी है, अगर आप हंड्रेड सेल कर लेते हो तो आपकी इतनी सैलरी कंफर्म रहेगी। यूट्यूबर जब वीडियो बना देता है तो उसमें बताता है आपको कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी की सैलरी मिलेगी, लेकिन ये झूठ होता है। जब आप कंपनी में ज्वाइन हो जाते हो तब आपको पता चलता है कि वहाँ पर टारगेट बेस्ड काम होता है, यानी कि जब तक आप उनके हंड्रेड सेल का टारगेट हिट नहीं करोगे तब तक आपकी पूरी फिफ्टीन टू ट्वेंटी की सैलरी कंप्लीट नहीं मिलेगी। आपकी सैलरी आएगी पाँच हज़ार, आपकी सैलरी आएगी सात हज़ार, रोज़ आपके ऊपर प्रेशर रहेगा, टी एल आपको गालियाँ देगा, बहुत सारे काम होते हैं जो कि नहीं बताए जाते हैं, जब आप उस काम में आते हो तब आपको बताए जाते हैं। तो इस चीज़ से भी आप बी अवेयर रहना कि हाँ जी टारगेट काम है कि नहीं। उस कंपनी के बारे में रिसर्च करो, दो चार लोगों की वीडियो देखो कि मान लो टेक महिंद्रा में क्या होता है, टारगेट काम होते हैं नहीं होता है, तो उसमें टारगेट काम नहीं होता है। वोडाफोन वाला जो काम होता है उसमें टारगेट वाला काम नहीं होता है, तो उस तरीके की प्रॉब्लम आपको उसके साथ नहीं होगी। तो इस वजह से मैं ज़्यादातर उन्हीं कंपनी के बारे में बताता हूँ जो टारगेट फेस नहीं होती है, जिससे कि आपको उसमें प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। पांचवा क्या होता है, पांचवा तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है आजकल के लोगों के साथ कि जब वो वीडियो बना देते हैं तो उसमें ये नहीं बताते हैं कि प्री पेमेंट लगेगी कि नहीं लगेगी। बहुत सारे लोग जब आते हैं यहाँ पे और यूट्यूब में वीडियो देख लेते हैं उस कंपनी की, जब इंटरव्यू देने आते हैं, इंटरव्यू वगैरह क्रैक कर लेते हैं, तब उनको पता चलता है कि वहाँ पे जो कंपनी वाला है उनसे प्री पेमेंट मांग रहा है कि जॉब देने से पहले आपको प्री पेमेंट करना पड़ेगा। तो इस तरीके के फ्रॉड से भी आप बचें। मैंने लाखों बार इस वीडियो में बताया कि जब आपके साथ स्कैम होता तो कभी भी आप प्री पेमेंट ना करें, यानी कि पहले पैसे ना दें, बाद में ही पैसे अगर देने भी है तो कभी देखो पैसे तो लगते ही नहीं जॉब के रिगार्डिंग में, फ्री में जॉब मिलती है, कभी भी पैसे नहीं लगते। फिर भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं भैया मुझे जॉब की ज़्यादा ज़रूरत है, और कोई पैसे अगर मांग रहा है तो जब आपकी जॉब कंफर्म हो उसको बोलो कि मेरी पहली सैलरी से आपको लगे तो दो हज़ार हज़ार रुपये जितने भी आपको अमाउंट लगे वो मेरी सैलरी से ही डिडक्ट करना, मैं पैसे नहीं दूंगा। और ये सबसे बड़ा फ्रॉड होता है पैसे वाला, और ये ज़्यादातर स्कैम नोएडा में होता है, तो इससे आप बचे रहिए। कोई भी अगर कॉल करते हैं जॉब लग जाती है, वो पैसे मांगता है, बिल्कुल उसको पैसे नहीं देने हैं, भले आप आ, बिना जॉब के बैठे रहो लेकिन उसको पैसे दे के जॉब मत लगो।
अब मैं आपको, अब तो शाम होने वाला है, मैं आपको बताता हूँ कि अब ये सारी प्रॉब्लम के वजह से आपके साथ स्कैम होता है, लेकिन इस स्कैम से आपको बचना कैसे है, बच के कैसे रहना है, किस यूट्यूबर की वीडियो देखनी है, किसकी नहीं देखनी है, वो सारी चीज़ें मैं आपको अभी लास्ट में बताऊंगा।
देखो, सारी कंपनीज़ के बारे में तो मैंने तुमको बता दिया कि तुम्हें कैसे तुम्हारे साथ स्कैम हो रहा है, और अब तुम्हें बताऊंगा मैं कि कैसे तुम बच सकते हो। देखो, क्योंकि स्कैम जो होना था वो तो हो रहा है, लेकिन मेरा काम है कि आप लोगों के साथ शेयर करना वो चीज़ डिटेल कि आप उसको बच कैसे सकते हो। देखो, क्योंकि मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से ही बिलोंग करता हूँ, और मैं जब दस पंद्रह लोगों के मैसेज आते हैं कि भैया मेरे साथ ये प्रॉब्लम आ रही है, भैया आप जॉब नहीं मिल रही है, अब कुछ आप हेल्प कर दो, मैं इनकी वीडियो देख के आया था जॉब रिगार्डिंग, मुझे जॉब यहाँ मिल नहीं रही, कंपनी वाले बोल रहे कि यहाँ पे जॉब नहीं है, तो बुरा लगता है मुझे भी, और मैं अपनी जॉब छोड़ के जा नहीं सकता क्योंकि देखो मैं भी जॉब कर रहा हूँ, अगर मैं जॉब छोड़ूंगा तो रिजाइन देना पड़ जाएगा। तो इस वजह से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दे रहा हूँ, ध्यान से ये पांच पॉइंट अपने माइंड में डाल लेना अगर आप जॉब करने के लिए आ रहे हो। सबसे पहला कि कोई भी अगर जॉब कंपनी के बारे में आपकी वीडियो बना रहा है कि आ, मैं यहाँ पे जॉब करने के लिए बताता हूँ या वहाँ जॉब करने के लिए आप आ जाओ, या कोई भी यूट्यूबर, देखो यूट्यूबर का काम है वीडियोस बनाना, मैं उनको मना नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ कि आप उससे कैसे बच रह सकते हो या उस स्कैम से कैसे बच सकते हो। तो सबसे पहले अगर कोई वीडियोस यूट्यूब पे बना रहा है जॉब के रिगार्डिंग, तो जो वो कंपनी का नाम बताता है पहले उस कंपनी को यूट्यूब पे आ, या गूगल में या कहीं भी आप उसके बारे में पहले रिसर्च करो। एग्जाम्पल के तौर पे मैं अगर कल वीडियो बनाता हूँ कि टेक महिंद्रा में वैकेंसी है, तो क्या तुम अनुमान लगा सकते हो कि टेक महिंद्रा कंपनी फ्रॉड है? नहीं। टेक महिंद्रा, कोजेंट, मान लीजिए आइनाइजर कंपनी है, एस सी एल है, विप्रो है, कॉन्सेंट्रिक्स है, इस तरीके की अगर कंपनी के बारे में अगर मैं वीडियो बनाता हूँ तो कभी ये फ्रॉड नहीं है। या कोई भी यूट्यूबर अगर वीडियो बनाता है तो वो फ्रॉड नहीं है। दूसरा पॉइंट क्या ध्यान देना है कि जब भी यूट्यूबर अगर आपको लगता है कि वो नौकरी डॉट कॉम से दे रहा है और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो नौकरी डॉट कॉम में जब भी वो ऑप्शन आपकी वैकेंसी देता है तो हमेशा वो एच आर की डिटेल देगा। जो नहीं देता है उसको छोड़ दो, उस कंपनी को हटा दो। जो देगा उस एच आर के नंबर पे आप उसको व्हाट्सअप करो या कॉल करो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसको व्हाट्सअप करो, अपना रिज्यूमे सेंड करो और उससे पूछो कि वो वैकेंसी अभी स्टिल है या ख़त्म हो गई। अगर वो बोलता है कि हाँ वैकेंसी है तो उसके बाद जॉब करने के लिए आ जाओ। अगर वो बोलता है, उससे पूछ लो कि क्या क्या क्राइटेरिया है, पता चला कि आप यहाँ आगे क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठे तो, तो सारी क्राइटेरिया वगैरह पूछ लो। आप एक बार अपने तरफ से कंफर्म हो जाओ। जब वो बोलता है कि हाँ हाँ इतने दिन को इतने तारीख से इतने बजे तक वैकेंसी है, तो आप वहाँ जाओ, इंटरव्यू दो और क्लियर करो। तीसरा पॉइंट क्या है कि कभी भी अगर आप अदर स्टेट से जॉब करने के लिए आ रहे हो, एक कंपनी को अपनी प्रायोरिटी पे मत रखो। जॉब करने आ रहे हो तो कम से कम दस से पंद्रह कंपनी के बारे में रिसर्च कर लो, उनकी लोकेशन अपनी कॉपी पे लिख लो, कंपनी का नाम लिख लो, कंपनी की डिटेल्स लिख लो, कंपनी के अंदर किस तरीके के प्रोसेस चल रहे हैं वो सारी चीज़ें रख लिख के रख लो। या किसी अगर आदमी से बात करनी है आपको अपने फ्रेंड सर्कल में या किसी से, Instagram पे आप सर्च कर लो ना। मैं टेक महिंद्रा में मैं क्या करता था कि टेक महिंद्रा में मैं जो जो लोग Instagram पे अगर पोस्ट करते हैं टेक महिंद्रा के आसपास की फोटोज या वीडियोस के अंदर, तो मैं उनको Instagram पे टेक्स्ट, भैया आप टेक महिंद्रा में जॉब करते हो तो किस तरीके की जॉब प्रोसेस होती है, क्या वर्क होता है, क्या सैलरी मिलती है, तो ये सारी चीज़ें तुम कंफर्म कर सकते हो।
चौथा पॉइंट क्या है कि अगर तुम्हें लग रहा है कि कंपनी में कोई डाउट है, कंपनी में तो कंपनी की वर्क कल्चर या कंपनी के अंदर क्या प्रोसेस होता है वो यूट्यूबर ने अगर वीडियो में नहीं बताया तो, तो उसने अगर अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दिया है कि हाँ वो Instagram पे अगर बात करना है तो तुम उसको Instagram पे पहले बात करो, देखो कि वो मैसेज का रिप्लाई दे रहा है या नहीं दे रहा। अगर वो नहीं दे रहा है तो फिर उस जॉब को छोड़ो, दूसरी जॉब ढूंढो। अगर वो दे रहा है तो उससे वर्क उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ले लो कि हाँ भैया वर्क प्रोसेस क्या होता है, सैलरी कितनी मिलेगी नहीं मिलेगी, क्या क्या वहाँ पे आ, काम कैसा होता है, ये सारी चीज़ें उससे कंफर्म कर लो। उसके बाद जब तुम्हें कंफर्म हो जाता है उसके बाद, क्योंकि देखो बहुत दूर से आ रहा है, अगर तुम आओगे एक महीना का यहाँ रेंट दोगे, जॉब नहीं मिलेगी, वापस चले जाओगे, तुम्हारा पैसा वेस्ट होगा, उनका एक भी रुपया वेस्ट नहीं होगा। पांचवा पॉइंट क्या है कि अगर किसी कंपनी के बारे में तुम्हें पता चल गया नोएडा में है, मान लो एग्जांपल लेता हूँ tech mahindra, tech mahindra के बारे में तुम्हें पता चल गया इतने तरह की वैकेंसी है, इतनी जॉब की वैकेंसी निकली है, ये ये प्रोसेस चल रहा है, तुम उस प्रोसेस के लिए एलिजिबल हो और तुम्हें अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है उसके बारे में कि तुम्हें नहीं पता है कि इस रिगार्डिंग इतनी एज चाहिए, इतना हाइट वेट, जो भी इसका एग्जाम्पल होता है, अगर तुम्हें कोई डाउट है, अगर उसके बारे में मुझे नॉलेज है तो तुम मुझे Instagram पे मैसेज करो, मेरे Instagram I D तुम्हें पता है, उसके बारे में मैं तुम्हें अगर डिटेल मुझे पता रहेगी तो मैं तुम्हें बताऊंगा। अगर दूसरे किसी अगर यूट्यूबर या मेरे कोई फ्रेंड को अगर उसके बारे में डिटेल पता होगी तो मैं उसके साथ आपका नंबर शेयर कर दूंगा, वो आपको डिटेल बता देगा। तो आ, इस तरीके से स्कैम से आप बच सकते हो। ये पांच तरीके हैं, पांच तरीके अपने माइंड में रखना अगर बाहर से तुम जॉब करने आना चाहते हो। और देखो यूट्यूबर को हम कुछ नहीं बना सकते कि वो अपनी वीडियोस बना रहा है, वो अपना काम कर रहा है। आप अपना काम करो, आप अपना रिसर्च करो, उसके बाद जॉब करने के लिए आओ। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया, लेकिन बनाना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने सोचा कि आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि इस प्रॉब्लम अगर ज़्यादा बढ़ जाएगी, आप लोगों के साथ ज़्यादा शेयर होने लगेगी, फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो चलिए इसके स्कैम से बच के रहना और इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना।